में है। ये क्वेश्चन आपको क्या कह रहे हैं, निम्न समीकरण दी गई होंगी, उनको पहले सरल रूप में चेंज करना है और उसके बाद में उसका मान ज्ञात करना है। सेम टू सेम डिटो जो पहले वाले क्वेश्चन है वो की वो चले आ रहे हैं, इक्वेशन थोड़ी बड़ी बन रही है यहाँ पे और कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, ठीक है। तो देखो क्या होगा, यहाँ पे क्वेश्चन को करते हैं। ये कह रहा है कि समीकरणों को सरल रूप में बदलते हुए इनका मान ज्ञात करो। इसमें क्वेश्चन नंबर सेवन है, मैंने कहा है question number seven, question number eight, nine, ten, ये चार क्वेश्चन हम इस वीडियो में करेंगे। पिछले वाले वीडियो के लिए आपको डिस्क्रिप्शन में जाना पड़ेगा या फिर हमारी प्लेलिस्ट चेक करनी पड़ेगी। देखो यहाँ पे क्या है, तीन गुणा ये कोष्टक में है टी माइनस थ्री बराबर में है पाँच गुणा ये कोष्टक में है टू टी प्लस वन। कोष्टक का जो रूल होता है वो ये होता है कि कोष्टक के जो बाहर संख्या होती है वो दोनों संख्याओं से गुणा हो जाती है। तो ये इससे गुणा हो जाएगा थ्री टी माइनस तीन को तीन से गुणा किया नौ, ठीक है बेटा, पाँच को दो से गुणा करेंगे पाँच दूनी दस, साथ में है टी, और पाँच को एक से गुणा किया पाँच एकम पाँच। क्या करेंगे अब, पक्षांतरण करेंगे। कितना सरल क्वेश्चन है, कितना क्या है, सरल क्वेश्चन है। पक्षांतरण कर देंगे तो देखो क्या होगा, थ्री टी, ये आपका दस टी है यानी टेन टी है, इसको इधर लेके आएंगे, ये माइनस का हो जाएगा और बराबर में कितने हैं आपके प्लस के पाँच। ये इधर रह गए आपके माइनस के नौ, ये इधर आ जाएंगे, कितने हो जाएंगे प्लस के हो जाएंगे। देन यहाँ पे देखो बेटा कितना बच जाएगा, तीन टी में से दस टी घटाते हैं, समझ में कईयों को नहीं आता होगा क्या होगा, तीन टी में से दस टी घटाते हैं, इसका मतलब बचेगा सात, लेकिन ये बचेगा माइनस का। क्यों बचेगा, क्योंकि यहाँ पे माइनस की संख्या ज़्यादा है। नौ और पाँच आपके होते हैं चौदह, हमें टी का मान ज्ञात करना है चौदह बटे ये सात गुणा में है, इधर आ जाएगा भाग में, ठीक है, ये आपका माइनस में है, ये माइनस इधर आ जाएगा। चौदह में सात का भाग देंगे दो बार चला जाएगा, लेकिन ये माइनस है तो साथ में आ जाएगा। देन कहने का मतलब यही है मोटा मोटी में कि t का जो मान है वो मेरा कितना आ जाएगा, माइनस का दो। आया समझ में आपको ये? क्वेश्चन नंबर एट को देखिए, सेम टू सेम आपका चल रहा है, फॉर्मूला कोई है नहीं यहाँ पे, आपको कैलकुलेशन करनी है सिर्फ, ठीक है। तो देखिए अंदर गुणा कर दीजिए सबसे पहले इसको, पंद्रह वाई से गुणा होगा पंद्रह वाई, ये माइनस, ये पंद्रह इसके साथ गुणा हो जाएगा, पंद्रह चौक साठ होते हैं, ये माइनस, ये दो इस वाई से गुणा होगा दो वाई हो जाएगा, लेकिन ये वाला माइनस है ना, इस माइनस से गुणा हो जाएगा प्लस हो जाएगा, और नौ को दो से गुणा करेंगे अट्ठारह हो जाएगा। एक एक ब्रैकेट को सॉल्यूशन करते चलिए और माइनस का ध्यान रखते चलिए, क्योंकि ये माइनस आपके क्वेश्चन को गलत भी कर देता है और सही भी कर देता है, ठीक है। तो यहाँ पे पाँच को वाई से गुणा करेंगे, ये हो जाएंगे प्लस के पाँच वाई, और ये पाँच इस छः से गुणा हो जाएंगे तो कितना हो जाएगा तीस बराबर में जीरो। मैंने क्या कहा था, जो ब्रैकेट के बाहर संख्या है वो क्या होगी, पूरे ब्रैकेट से गुणा होगी। सिंपल सा लॉजिक है, ब्रैकेट के बाहर जो संख्या है वो पूरे ब्रैकेट से गुणा होगी। ऐसे मत कर देना बेटा कभी आप, जैसे ये ब्रैकेट के अंदर है पाँच गुणा छः और ये पाँच इससे बाहर गुणा हो रहे हैं, तो ऐसे मत कर देना कि इस पाँच को इस पाँच से भी गुणा कर दो और गुणा इस पाँच को छः से गुणा कर दो, ऐसे नहीं होता है। कैसे होता है कि ये दोनों गुणा में है, ये दोनों संख्याएं गुणा में है, तो डेफिनेटली क्या होगा, ये संख्या भी इनके साथ में गुणा है तो एक ही बार गुणा होगी। और ये हमारी जैसे मान लो मैं यहाँ पे प्लस का निशान लगा दूं या फिर माइनस का लगा दूं तो ये पांच दोनों से गुणा होगा, क्योंकि ये दोनों अलग-अलग संख्याएं बन गई। ठीक है, अब सॉल्यूशन कर लीजिए या फिर मैं कहूँ पक्षांतरण कर लीजिए। आप लिख लीजिए पक्षांतरण पंद्रह वाई, ठीक है, और पाँच वाई कितने हो जाएंगे बेटा, बीस वाई हो गए ना। ये यहाँ पे कितने घट रहे हैं, माइनस के दो वाई बराबर आ जाइए। ये प्लस का तीस है, इसको मैं इधर भेज दूं बराबर के उस साइड में माइनस का तीस हो जाएगा। ये प्लस के अट्ठारह है, ये हो जाएंगे माइनस के अट्ठारह, ये माइनस के साठ है, इधर आ जाएंगे प्लस के साठ। अब देखो कितना इजी है। देखिए यहाँ पे बीस में से दो वाई जाएगा, कितना बच जाएगा, अट्ठारह वाई बच जाएगा, और बराबर में माइनस के तीस है और अट्ठारह है माइनस के, तो तीस और चालीस यानी माइनस के कितने हो जाएंगे अड़तालीस, और प्लस में कितना है साठ। सिंपल सा है, मैंने कहा एक बार में समझ में आ जाएगा तो आ जाएगा। आगे चलिए, अट्ठारह वाई बराबर में देखो ये पचास से कितना कम है, दो कम है, यानी कि ये माइनस का है ये प्लस का है। साठ में से अड़तालीस घटाएंगे तो मेरे हिसाब से कितने बच जाएंगे, बारह बच जाएंगे, और वो बचेंगे मेरे प्लस के, क्योंकि माइनस की संख्या छोटी है और ये संख्या बड़ी है। देन हमें किसका मान ज्ञात करना है, y का मान ज्ञात करना है, तो यहाँ पे बारह बटे ये अठारह गुणा में है तो ये आपका आ जाएगा भाग में। ठीक है, तो अगर कट रहा है, देखो आपके यहाँ पे भी ये आंसर है, अगर एग्जामिनर यहाँ तक नहीं मान रहा है, वो ऐसे कह रहा है कि बेटा आगे निकाल के बताओ, तो आपका कुछ नहीं जाता, आप बता दीजिए इसको। ठीक है, <clears throat> y का मान क्या है, बारह बट्टे अट्ठारह, और यहाँ से हम दो का भाग देंगे, जा रहा है दोनों में, या फिर तीन का दे दीजिए, तीन का जा रहा है ना, तीन चौक बारह, और यहाँ पे कितना आ जाएगा, तीन छः अठारह, दोबारा जा रहा है यहाँ पे, या फिर सीधा काटना चाहो तो आप छः से काट सकते हो, बड़ी संख्या से काट सकते हैं, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। छोटी संख्या से तो हम इसलिए काटते हैं कि मान लो बड़ी संख्या का पहाड़ा नहीं है ये कई बार, तो ये दिक्कत हो जाती है कई बार। तो यहाँ पे क्या होगा, छः का पहाड़ा दो बार बोला, छः दूनी बारह और छः तीन अठारह। Y का मान है मेरा यहाँ पे, और जो मेरा टोटली आंसर है, एग्जैक्ट आंसर है, राइट आंसर है, वो कितना आ जाएगा, दो बट्टे तीन। आगे बढ़ाते हैं वीडियो को और क्वेश्चन नंबर करते हैं यहाँ पे नाइन। ठीक है, तो देखिए यहाँ पे तीन को अंदर गुणा कर दीजिए, तीन इस पाँच से गुणा हो जाएगा, तीन पाँच पंद्रह हो जाएगा और साथ में है जेड। क्वेश्चन को लंबा नहीं करूंगा, अगर आपको एक स्टेप बढ़ानी है तो बढ़ा लीजिए। आप इसको कर सकते हैं, इसको इसके साथ गुणा किया, इसको इसके साथ गुणा किया, सात गुणा तीन लिख सकते हैं और आप सीधा भी कर सकते हैं जैसे मैं कर रहा हूँ। तीन को पाँच से गुणा करेंगे पंद्रह और जेड है माइनस, तीन को सात से गुणा करेंगे इक्कीस हो जाएगा, ठीक है। ये वाला माइनस का निशान नौ को दो से गुणा करेंगे अठारह, साथ में जेड है। इस माइनस को इस माइनस के साथ गुणा करेंगे प्लस हो जाएगा, ग्यारह को दो के साथ गुणा करेंगे ग्यारह दूनी बाईस हो जाएगा और ये बराबर का निशान लगाया। चार को आठ से गुणा करेंगे यानी आठ चौक बत्तीस और साथ में जेड है और माइनस तेरह का पाड़ा चार बार बोले कितना, तेरह दूनी छब्बीस, तेरह तीन चालीस, तेरह चौक बावन, यानी तेरह चौक कितना आ जाएगा बावन और माइनस में कितना है बेटा सत्रह, ठीक है। मेरे हिसाब से यहाँ तक कोई दिक्कत नहीं है, किसी की भी दिक्कत नहीं है, ठीक है। करेंगे क्या, पक्षांतरण करेंगे। मैं लिख देता हूं मोटा मोटा, पक्षांतरण करने पर पता है कि क्या होता है पक्षांतरण, जो आपकी चर और अचर राशियां हैं उनको अलग करना ही क्या होता है, पक्षांतरण होता है। तो देखिए यहाँ पे ये आपका पंद्रह जेड है, ये यहाँ पे माइनस के अट्ठारह जेड है, इधर कोई जेड है क्या, इधर ये रहा जेड, इसको इधर ले आएंगे, ये बत्तीस जेड माइनस का हो जाएगा क्योंकि इधर प्लस में था। बराबर का निशान लगाया, आगे कौन सी संख्या थी, माइनस के तो बावन है, माइनस के सत्रह है, प्लस के बाईस हैं, इसको मैं इधर भेज देता हूँ माइनस के बाईस, और ये माइनस के इक्कीस हैं, ये हो जाएंगे मेरे प्लस के इक्कीस। फोकस हमें कहाँ पे करना है, फोकस हमें करना है कैलकुलेशन पे। कैलकुलेशन आपकी जैसे जैसे आप क्वेश्चन को अटेम्प्ट करोगे आपकी कैलकुलेशन इतनी शानदार हो जाएगी कि आपको ऐसे छोटे मोटे कैलकुलेशन फटाक से कर दोगे, ठीक है। तो देखिए यहाँ पे ये दोनों माइनस के हैं और ये आपका प्लस का है, इसको मैं एज it is रख लेता हूँ और इन दोनों को जोड़ देता हूँ, माइनस माइनस आठ और दो कितने हो जाएंगे दस, ठीक है, तीन और एक हो गया चार, एक हासिल की पाँच, यानी माइनस के कितने हो गए पचास जेड। बराबर में आ जाइए, <clears throat> सॉरी ये माइनस ये माइनस ये माइनस, सात और दो नौ, नौ और दो कितना हो गया ग्यारह, एक हासिल यानी तीन चार, चार और पाँच कितने हो गए नौ, ये हो गया माइनस का। और प्लस में कितना है बेटा इक्कीस, यहां पे इसको घटा दीजिए, देखते हैं कितना आता है। पंद्रह जेड है और यहाँ पे पचास जेड है। सीधी सी बात करें पचास में से पाँच जाएंगे पैंतालीस बच जाएंगे और दस जाएगा कितने बच जाएंगे पैंतीस बच जाएंगे, ठीक है बेटा। आगे चलिए, ये माइनस के हैं, ये प्लस के हैं, डेफिनेटली हमारे पास माइनस के बचेंगे क्योंकि हमारे पास माइनस की संख्या ज़्यादा है। एक में से एक गया, जीरो बच गया, नौ में से दो जाएगा बेटा, सात बच जाएगा, यानी कितने बच गए, माइनस के सत्तर बच गए। हमें मान किसका निकालना है, देखो यहाँ पे जेड रह गया, मैं भूल गया लगाना, आप कमेंट कर दिया करो ऐसे कोई चीज़ भूल जाऊं तो, ठीक है। हमें मान किसका निकालना है, जेड का निकालना है। माइनस के सत्तर आपके आगे हैं, ये पैंतीस आपके गुणा में है, ये आ जाएंगे भाग में, और माइनस कह रहा है कि मैं इधर नहीं रहूंगा, तेरे साथ ही जाऊंगा, ठीक है। तो ये माइनस इसके साथ आ गया, ये माइनस ये माइनस से कट गया, पैंतीस का पाड़ा दो बार बोलते हैं तो क्या आता है, सत्तर आता है। देन हमारा जो मेन पर्पज है आंसर निकालने का, ये जेड का मान है वो कितना आ जाएगा, दो आ जाएगा। क्वेश्चन समझ में आया होगा, बीच में भी आप कमेंट कर देना कहीं पे नहीं समझ में आई तो, ठीक है। इस क्वेश्चन में आपको सबसे ज़्यादा दिक्कत आई है, मैंने ऐसा लगता है, और ये क्वेश्चन आपसे हुआ नहीं होगा। क्यों नहीं हुआ? क्योंकि यहाँ पे पॉइंटों की संख्या ज़्यादा ही दिख रही है आपको, और शायद कई लोगों ने तो कोशिश ही नहीं की होगी कि ये तो सर हमसे नहीं होगा। कोई बात नहीं है, हम करेंगे, यहाँ पे एक बार देख लेना, ज़िंदगी भर देखने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। जिनको पॉइंट वाले गुणा नहीं आते हैं ना, वो अगर ये गुणा देख लेगा, यानी ये छोटी सी कैलकुलेशन देख लेगा ना, तो उसको भी समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो देखते हैं क्वेश्चन नंबर दस करेंगे इस वीडियो का जो लास्ट क्वेश्चन है और इस चैप्टर 2.5 का जो लास्ट क्वेश्चन है। देखिए मैंने क्या कहा था, ये गुणा में है यानी कोष्टक के बाहर है तो क्या होगा, डेफिनेटली गुणा में है, यानी इस पूरे ब्रैकेट के साथ में गुणा होगा। ये 0.25 है ना, ये किसके साथ गुणा हो जाएगा, चार एफ के साथ में, ये माइनस ये 0.25 है गुणा हो जाएगा तीन के साथ, ये बराबर का निशान लगाया मैंने। ये 0.05 है ना, ये भी सेम टू सेम अंदर ब्रैकेट के अंदर जाके गुणा हो जाएगा। पहले इससे गुणा होगा, फिर ये माइनस का निशान लगाया, फिर अगला जो नंबर है नाइन उसके साथ मल्टीप्लाई हो जाएगा। गुणा करने का तरीका बताता हूं एक छोटा सा। जैसे <clears throat> 0.25 है यानी 0.25 है, उसको चार से गुणा करना है, तो सीधी सी बात है, चार का पाड़ा पांच बार बोला बीस, चार दूनी आठ और दो कितने हो गए दस। इसको इसके साथ करेंगे तो जीरो। देखो अब क्या होगा, पॉइंट के बाद में कितने अक्षर हैं बेटा, पॉइंट के बाद में दो अक्षर हैं, यानी कि यहां से गिनो आप एक और दो, इकाई के अंक की तरफ से गिनते हैं पॉइंट, और इसके पहले जीरो होता है ना, जब जीरो एक है, जीरो एक का मतलब क्या होता है एक। आया समझ में? ऐसे आपको क्या करनी है, कैलकुलेशन करनी है। मैं सीधी लिख रहा हूं, ठीक है, कहीं पे कोई दिक्कत हो कोई गलती हो तो छोटा सा कमेंट कर देना। देखो 0.25 को हम चार से गुणा करेंगे, यानी ये हो जाएगा पच्चीस चौक सौ, और ये पॉइंट है दो अक्षर हैं एक और दो यहां लगाया, ये आ जाएगा one point zero zero F, ठीक है, ये माइनस का निशान लगाया। 25 को तीन से गुणा करेंगे पिचहत्तर आ जाएगा, लेकिन दो अक्षरों पे पॉइंट है तो एक और दो यहां पॉइंट लग जाएगा, ये आ जाएगा जीरो पॉइंट पिचहत्तर। बिल्कुल आसान तरीका बताऊंगा, एक बार देख लिया तो समझ में आ गया।
इसको इसके साथ गुणा करना है। देखो देखो अब इसके साथ गुणा का यहाँ पे करके दिखाता हूं आपको। दस को जीरो पॉइंट जीरो पाँच से गुणा करना है, पाँच जीरो से पाँच, ये इससे हो गया पाँच, ये इसके साथ हो गया जीरो और ये हो गया जीरो, जीरो पाँच जीरो। पॉइंट कितने अक्षरों पे है बेटा, एक और दो अक्षरों पे है ना, तो ये एक और दो यहाँ पे पॉइंट आ जाएगा। इसको इसके साथ गुणा करेंगे तो जीरो पॉइंट पाँच जीरो एफ आ जाएगा। माइनस नौ को पाँच से गुणा किया, नौ पंजियो पैंतालीस, पॉइंट दो अक्षरों पे है तो यहाँ पे आ जाएगा। इसके इधर हम क्या कर सकते हैं, जीरो लगा सकते हैं। आगे देखिए क्या होगा, हम करेंगे अब पक्षांतरण। क्या करेंगे, पक्षांतरण करेंगे। देखो अगले स्टेप में आप क्या करोगे, 1.00 को आप क्या लिख सकते हो, सीधा 1f लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो, 1f। पक्षांतरण करोगे तो ये जो 1f है ये तो इधर रहेगा, ये इधर वाला है इसको इधर लेके आ जाएंगे तो ये आपका हो जाएगा माइनस में हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे ये जीरो एक्स्ट्रा लगा दिया मैंने, ये इतना ही है, ठीक है। और आगे देखिए बराबर माइनस के जीरो पॉइंट चार पाँच हैं, ये इधर आपके माइनस में है, इधर आ जाएंगे क्या हो जाएंगे, प्लस में हो जाएंगे। अब देखिए यहां से सीधी सी बात करें, एक है और ये आधा है, एक में से आधा जाता तो क्या बचता है, आधा बचता है, यानी कि यहाँ पे कितना बच जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव जीरो एफ, ठीक है। इसमें से इसको घटाएंगे तो देखो ये माइनस का ये प्लस का है, तो देखो घटा दो इसमें से और बचेगा प्लस का, क्योंकि प्लस की संख्या बड़ी है। पांच में से पांच गया, जीरो बच गया, सात में से चार गया, तीन बच गया, और ये पॉइंट के नीचे पॉइंट आ जाएगा, यानी इतना मान आ गया। मान किसका निकालना है, एफ का निकालना है, जीरो पॉइंट तीन जीरो, और ये इधर है ना, ये बट्टे में आ जाएगा, ठीक है। देखो कैलकुलेशन कैसे करनी है आगे, पॉइंट को हटाना सिखा देता हूं आपको। अगर सीधा आंसर चाहिए ना तो मैं सीधा आंसर ये लिख दूंगा, इतना आएगा शायद, देख लेंगे कितना आएगा जितना। अब इसका सीधा आंसर तो मैंने लिख दिया, मैं तो आपको सीधा आंसर भी लिखा सकता था। अब कईयों को देखो दिक्कत हो जाए, मेरे जैसे होते हैं उनको दिक्कत हो जाती है, भाग नहीं आता कभी, पॉइंट वाला क्या नहीं आता क्या नहीं, तो उनके लिए देखो क्या होगा, रामबाण तरीका है। यहां से एफ का मान निकालना है, इसका पॉइंट हटाएंगे और ये मैं इससे लिख दिया, और क्या करेंगे नीचे लिखेंगे एक के आगे दो जीरो, क्योंकि पॉइंट के आगे दो जीरो है ना, तो नीचे एक लगा के उसके दो जीरो लगा देना। अब ये संख्या है, इसका भी हम पॉइंट हटाएंगे तो क्या करेंगे, इसके भी आगे पॉइंट के आगे दो अक्षर है तो एक के आगे दो जीरो लगा देंगे, हो गया काम। इस सौ से ये सौ कट गया, ठीक है। आगे चलते हैं, तीस बट्टे पचास, यानी इससे ये कट गया। देखो क्वेश्चन आपको थोड़ा सा लंबा दिख रहा है, लेकिन एक बार ये चीज समझ में आ गई ना तो कभी भूलोगे नहीं। यहां से देख लीजिए आप, एफ का मान है वो कितना आ रहा है, तीन बट्टे पांच आ रहा है। देखो सीधी सी बात है, तीन में पांच का भाग जाता नहीं है तो पॉइंट लग जाएगा। इसके पहले हम इधर जीरो लगा सकते हैं।
ये पॉइंट लग गया, जैसे ही पॉइंट लगेगा क्या करना पड़ेगा, हमें जीरो लगाना पड़ेगा। अब ये तीस बन गए, पांच का पहाड़ा छह बार बोलते हैं तो क्या आता है पांच एक तीस। ये और ये आंसर मैच कर लेना, मेरे को तो सेम दिख रहा, आपको सेम दिख रहा है या नहीं दिख रहा, कमेंट करके बताना। क्वेश्चन समझ में आया या नहीं आया। इस वीडियो में हमने सात, आठ, नौ, दस ये चार क्वेश्चन किए हैं। अगर आपको ये चारों में किसी भी प्रकार का कोई डाउट है ना, छोटा सा कमेंट करिए या फिर डिस्क्रिप्शन में मेरे नंबर हैं उन पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई शुरुआत के साथ, तब तक के लिए राम राम।